आज हम देखेंगे समांतर रेखाओं पर तिर्यकछेदी रेखा द्वारा निर्मित कोणों के उदाहरण। दिए गए चित्र में रेल के ट्रैक और सड़क का प्रतिच्छेदन दर्शाया गया है। ट्रैक की पटरियाँ समांतर है, इसी प्रकार सड़क के किनारे भी समांतर है। इस जानकारी के आधार पर x का माप ज्ञात कीजिए। यह सवाल दिखने में कठिन ज़रूर प्रतीत होता है, लेकिन यह काफ़ी मज़ेदार सवाल है। चलिए इसे हल करें। यहाँ हम मान सकते हैं कि सड़क के किनारे और ट्रैक की पटरियाँ अपरिमित रूप से अनंत यानी इन्फिनिटी तक जाती है, इसलिए इन्हें हम समांतर रेखाओं यानी Parallel लाइंस के रूप में दर्शा सकते हैं। इस सवाल को हल करने के लिए चलिए रेखाओं पर कुछ बिंदु लेकर इन्हें नाम दें। इसी तरह हम इनके प्रतिच्छेदन पर बनने वाले बिंदुओं को भी नाम देंगे। यहाँ हमें दिया गया है कि कोण QBD बराबर तिरसठ डिग्री है। यहाँ हम देखते हैं कि रेखा AD और रेखा EH समांतर है और रेखा PQ इनकी तिर्यकछेदी रेखा यानी ट्रांसवर्सल है। यहाँ कोण QBD और कोण PFE दो समांतर रेखाओं की तिर्यकछेदी रेखा द्वारा बने एकांतर अंतः कोण यानी अल्टरनेट इंटीरियर Angles है, इसलिए वे बराबर है, यानी कि कोण QBD बराबर कोण PFE बराबर तिरसठ डिग्री है। अब देखिए रेखा PQ और रेखा RS भी समांतर रेखाएँ हैं और EH इनकी तिर्यकछेदी रेखा है। हम देखते हैं कि कोण PFE और कोण EGR संगत कोण यानी करस्पॉन्डिंग Angles है। चूँकि वे समांतर रेखाओं की तिर्यकछेदी रेखा द्वारा निर्मित संगत कोण है, इसलिए वे बराबर है। इस तरह से कोण PFE बराबर कोण EGR बराबर तिरसठ डिग्री। लेकिन जैसा कि आप देख सकते हैं, कोण EGR और कोण HGR दोनों ऐसे आसन्न कोण यानी एडजेसेंट Angles है, जहाँ किरण GE और GH ये दोनों विपरीत दिशाओं में आगे बढ़ने वाली किरणें हैं। इसलिए दोनों कोण मिलकर एक रैखिक युग्म यानी लीनियर पेयर बनाते हैं, यानी कि कोण EGR धन कोण HGR बराबर 180 डिग्री है। चूँकि हमें कोण EGR बराबर तिरसठ डिग्री यह पता है, इसलिए हम कोण HGR का मान आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। कोण HGR बराबर 180 डिग्री ऋण कोण EGR बराबर 180 डिग्री ऋण तिरसठ डिग्री, इसलिए कोण HGR बराबर 117 डिग्री है, यानी कि दिए चित्र में x का मान है 117 डिग्री।
इसे हम एक अलग विधि से भी हल कर सकते हैं। जैसे यहाँ रेखा PQ और रेखा RS समांतर है और रेखा AD उनकी तिर्यक छेदी रेखा है। हम कह सकते हैं कि कोण QBD बराबर कोण SCD बराबर तिरसठ डिग्री है, क्योंकि वे संगत कोण हैं। इसी तरह रेखा AD और रेखा EH समांतर है और RS उनकी तिर्यक छेदी रेखा है। यहाँ हम कह सकते हैं कि कोण SCD धन कोण HGR बराबर 180 डिग्री है, क्योंकि हम जानते हैं कि समांतर रेखाओं पर तिर्यक छेदी रेखा के एक ही तरफ़ बने अंतः कोण संपूरक कोण यानी सप्लीमेंट्री Angles होते हैं, इसलिए इनका योग 180 डिग्री होगा। इसलिए हम कह सकते हैं कि कोण HGR बराबर 180 डिग्री ऋण कोण SCD। चूँकि कोण SCD बराबर तिरसठ डिग्री है, इसलिए कोण HGR बराबर 180 डिग्री ऋण तिरसठ डिग्री बराबर 117 डिग्री है, यानी कि x का मान है 117 डिग्री। अगला उदाहरण, रेखा LM रेखा PQ और ST की तिर्यक छेदी रेखा है। कोण MCQ बराबर 32 डिग्री और कोण SOM बराबर 148 डिग्री है। स्पष्ट कीजिए कि रेखा PQ और रेखा ST समांतर है। यहाँ हम देखते हैं कि कोण MCQ और कोण LCP शीर्षाभिमुख कोण यानी वर्टिकली अपोजिट Angles है, इसलिए वे बराबर होंगे, यानी कोण MCQ बराबर कोण LCP बराबर 32 डिग्री है। यहाँ कोण LCP और कोण SOM तिर्यक छेदी रेखा के एक ही तरफ़ बने अंतः कोण है। अगर हम इनको जोड़ेंगे तो हमें कोण LCP धन कोण SOM बराबर 32 डिग्री धन 148 डिग्री बराबर 180 डिग्री प्राप्त होता है, यानी कि तिर्यक छेदी रेखा के एक ही तरफ़ बने अंतः कोणों का युग्म संपूरक है। यदि एक तिर्यक छेदी रेखा दो रेखाओं को इस प्रकार काटती है कि तिर्यक छेदी रेखा के एक ही तरफ़ बने अंतः कोणों का युग्म संपूरक हो, तो हम कहते हैं कि वे रेखाएँ समांतर है। इससे यह स्पष्ट होता है कि रेखा PQ और रेखा ST समांतर है। तो आज हमने देखे समांतर रेखाओं की तिर्यक छेदी रेखा द्वारा निर्मित कोणों के उदाहरण। अगले वीडियो में देखेंगे इनसे जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाएँ।